गौर से देखिए इस चेहरे को ये लड़का वेकेशन में इजिप्ट घूमने गया था और ये लड़का उस पिरामिड में चला गया था यहाँ पर जाना मना था ये लड़का अभी तक वापस नहीं आया लोग कह रहे है कि उसे जरूर ममी ने पकड़ लिया होगा तो सुरक् केविन है हाँ बाबा ममी ने केविन को पकड़ लिया है चलो अब हमें जल्द से जल्द केविन को बचाने के लिए इजिप्ट जाना होगा चलो जल्दी इसमें बैठ जाओ देखो हम लोग इजिप्ट पहुँच गए बाबा इधर दो बहुत सारे पिरामिड है केविन को कौन से पिरामिड में रखे लाओगा वो तो मुझे भी नहीं पता चलो नीचे जाकर किसी से पूछते हैं बादल नीचे उतर जाओ बाबा इस गाओ में तो एक भी आदमी नहीं दिख रहा है लगता है ममी ने सब को टपका दिये लाए चीनू टीनू तपोरी मैंने अभी अभी वहाँ पर किसी को देखा चलो वहाँ जाकर देखते है लबा प्लेट नी सारी ममी वाब बाबा क्या साउट के हीरो के माफिक फाइट किये लाए बाबा मुझे मत मारना मुझे माफ कर दो मैं तुम्हे एक ही शर्त पे माफ करूगा अगर तुम मुझे बता दो कि ममी ने केविन को कहाँ पर पकर के रखा है यहां से थोड़ी दूर एक बहुत बड़ा पिरामिड है ममी ने केविन को उसी पिरामिड में पकर के रखा है वहाँ पर जाकर तीन बार खुल जा सिमसिम बोल देना उस पिरामिड का दर्वाजा खुल जाएगा चलो हमें जल्दी वहाँ पर जाना होगा लगता है यही वो पिरामिड है बादल नीचे उतर जाओ खुल जा सिमसिम, खुल जा सिमसिम, खुल जा सिमसिम ममी मुझे मत मार ना रुख जाओ ममी, तुम केविन को नहीं मार सकते यारे ज्यादा चर्बी चड़े लिए तुम लोगों को शुक चाप केविन को छोड़ दो नहीं तो खाली फोकट सबका डालेगा तुम सबको ये लोग ऐसे नहीं मानेंगे इन लोगों को खर्जा पानी देना इच पड़ेगा रुख जाओ टपोरी अबै पिडू बाबा आज मंगल वारे आज आप उन किसी पर हाथ नहीं उड़ा था बाबा ने मुझे बचा लिया बाबा